नमस्कार, स्वागत है आपका कमोडिटी न्यूज चैनल में। कृषि से जुड़ी खबरें, फसलों के भाव और सरकारी योजनाएं जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो आइए देखते हैं कृषि फसलों के आज के भाव।
नमस्कार, स्वागत है आपका कम्युनिटी न्यूज में। हम आज आज के सेशन में अगर हम बात करें तो बारले में हम देख रहे हैं लगभग हमें जीरो दशमलव पाँच नौ परसेंट की गिरावट के चौदह सौ उनचास रुपए का उच्चतम स्तर और चौदह सौ पैंतीस रुपए का न्यूनतम स्तर छुआ है बारले ने। फिलहाल आज के सेशन की अगर बात करें तो वहीं पे अगर हम कास्टर सीड की बात करें तो कास्टर सीड में हम देख रहे हैं उसमें हमें साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है कास्टर सीड। कास्टर सीड ने फिलहाल आज सुबह के कारोबार सत्र में हमें जीरो दशमलव आठ एक परसेंट की बढ़त बना के रखी है। वहीं पे तीन हजार नौ सौ नब्बे रुपए पे अभी भाव चल रहा है कास्टर सीड का। और कास्टर सीड ने फिलहाल आज सुबह के कारोबार सत्र में तीन हजार नौ सौ अट्ठानवे रुपए का उच्चतम स्तर और तीन हजार नौ सौ छियासठ रुपए का न्यूनतम स्तर छू लिया है कास्टर सीड ने, अगर आज के सेशन की बात करें तो। वहीं पर अगर चना की बात करते हैं तो चना में भी आज हमें फिलहाल बढ़त देखने को मिल रही है। चना आज सुबह के कारोबार सत्र में हमें लगभग आधे परसेंट की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अभी जो भाव चल रहा है चने का वो चार हजार एक सौ उनचास रुपए का। वहीं पे आज सुबह के कारोबार सत्र में जो चने ने उच्चतम स्तर छुआ है वो चार हजार एक सौ इकसठ रुपए का और चार हजार एक सौ चालीस रुपए का न्यूनतम स्तर छू लिया है चने ने, अगर आज के सेशन की बात करें तो। एक बार धनिया पे नजर आते हैं। धनिया फिलहाल आज हमें लगभग आधे परसेंट की गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। भाई हम देख रहे हैं कि धनिया का अभी जो भाव चल रहा है सुबह के कारोबार सत्र में वो छह हजार एक सौ आठ रुपए का चल रहा है। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में फिलहाल धनिया ने छह हजार एक सौ तीस रुपए का उच्चतम स्तर और छह हजार एक सौ आठ रुपए का न्यूनतम स्तर छू लिया है और अभी जो भाव चल रहा है वो छह हजार एक सौ आठ रुपए का चल रहा है। तो देख रहे हैं फिलहाल हमें कि धनिया में तो फिलहाल हमें आधे परसेंट की गिरावट हमें नजर आ रही है आज सुबह के कारोबार सत्र में अगर हम देखें तो। अगर हम भैया binola खल की बात करें, binola खल में भी हमें गिरावट देखने को मिल रही है। binola खल फिलहाल आज सुबह के कारोबार सत्र में हमें जीरो दशमलव चार छह परसेंट की गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में अभी जो भाव चल रहा है binola खल का वो उन्नीस सौ पचास रुपए का चल रहा है। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में binola खल ने उन्नीस सौ पिचासी रुपए का उच्चतम स्तर और उन्नीस सौ बयालीस रुपए का न्यूनतम स्तर छू लिया है। वहीं binola खल ने जो क्लोजिंग की थी शुक्रवार को वो उन्नीस सौ उनसठ रुपए में की थी, उन्नीस सौ उनसठ रुपए में क्लोजिंग की थी और अभी जो भाव चल रहा है आज वो उन्नीस सौ पचास रुपए का चल रहा है। तो ये तो बात रही binola khal की। एक बार नजर डालते हैं ग्वार गम पे, तो ग्वार गम हमें फिलहाल आज सुबह के कारोबार सत्र में फिलहाल बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। ग्वार गम ने आज सुबह के कारोबार सत्र में जीरो दशमलव दो एक परसेंट की बढ़त बना के रखी है। वहीं अभी जो भाव चल रहा है ग्वार गम का वो पांच हजार तीन सौ तिरसठ रुपए का चल रहा है। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में ग्वार गम ने पांच हजार तीन सौ अस्सी रुपए का उच्चतम स्तर और पांच हजार तीन सौ पचास रुपए का न्यूनतम स्तर छुआ है। तो ग्वार गम हम देख रहे हैं लगभग ग्यारह रुपए की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है हमारे लिए। वहीं शुक्रवार को जो ग्वार गम ने क्लोजिंग की थी वो पांच हजार तीन सौ बावन रुपए पे क्लोजिंग की थी। तो पांच हजार तीन सौ बावन रुपए पे क्लोजिंग की थी और पांच हजार तीन सौ तिरसठ रुपए पे अभी भाव चल रहा है ग्वार गम का। एक बार ग्वार सीड में हम देख लेते हैं, ग्वार सीड में देखते हैं कि जो अभी जो भाव चल रहा है फिलहाल वो तीन हजार छह सौ अट्ठावन रुपए का चल रहा है और ग्वार सीड हमें लगभग आधे परसेंट की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में ग्वार सीड ने तीन हजार छह सौ पचास रुपए का हम देख रहे हैं कि उच्चतम सॉरी तीन हजार छह सौ बासठ रुपए का उच्चतम स्तर और तीन हजार छह सौ उनतालीस रुपए का हम देख रहे हैं कि न्यूनतम स्तर छुआ है। तो ग्वार सीड हम देख रहे हैं लगभग अठारह रुपए की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है फिलहाल हमें ग्वार सीड आज सुबह के कारोबार सत्र में। वहीं जो शुक्रवार को क्लोजिंग की थी ग्वार सीड ने वो तीन हजार छह सौ चालीस रुपए भी की थी, मतलब तीन हजार छह सौ चालीस, छत्तीस सौ चालीस रुपए पे शुक्रवार को क्लोजिंग की थी और छत्तीस सौ अट्ठावन रुपए पे अभी फिलहाल भाव चल रहा है ग्वार सीड का। अब एक बार नजर डालते हैं जीरे पे, तो जीरा हम देख रहे हैं कि फिलहाल गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है हमारे लिए। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में जीरा फिलहाल हमें जीरो दशमलव चार चार परसेंट की गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। जो अभी भाव चल रहा है जीरे का वो तेरह हजार छह सौ साठ रुपए का चल रहा है और आज सुबह के कारोबार सत्र में जो जीरे ने उच्चतम स्तर छुआ है वो तेरह हजार छह सौ सत्तर रुपए और जो न्यूनतम स्तर छुआ है वो तेरह हजार छह सौ साठ रुपए का न्यूनतम स्तर छू लिया है। वहीं जो शुक्रवार को क्लोजिंग हुई थी वो तेरह हजार सात सौ बीस रुपए पे हुई थी, मतलब जीरा तेरह हजार सात सौ बीस रुपए पे क्लोजिंग हुई थी शुक्रवार को जीरे की, और आज जो भाव चल रहा है अभी वो तेरह हजार छह सौ साठ रुपए का चल रहा है। और जो आज सुबह ओपनिंग हुई थी वो तेरह हजार छह सौ सत्तर रुपए पे हुई थी, मतलब आज सुबह जो ओपनिंग हुई थी वहां से हमें लगा, लगातार हमें गिरावट देखने को मिल रही है। अभी तक फिलहाल साठ रुपए की गिरावट हमें जीरे में देखने को मिल चुकी है। तो ये तो बात रही जीरे की। एक बार नजर डालते हैं कि सरसों पे, सरसों हम देख रहे हैं सरसों में हमें आज बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। सरसों ने फिलहाल आज सुबह के कारोबार सत्र में जीरो दशमलव आठ आठ परसेंट की बढ़त बना के रखी है। वहीं आज सुबह हम देख रहे हैं कि जो भाव चल रहा है सरसों का वो अड़तालीस सौ सोलह रुपए का चल रहा है, चार हजार आठ सौ सोलह रुपए का अभी भाव चल रहा है सरसों का। वहीं आज सुबह के कारोबार सत्र में फिलहाल सरसों ने हम देख रहे हैं कि चार हजार आठ सौ बीस रुपए का उच्चतम स्तर छुआ है अभी तक सरसों ने। वहीं हम देख रहे हैं कि चार हजार सात सौ नब्बे रुपए का न्यूनतम स्तर छुआ है। तो वहीं सरसों ने जो शुक्रवार को क्लोजिंग की थी तो उस टाइम पे जो भाव था वो चार हजार सात सौ नब्बे रुपए का भाव था और अभी जो भाव चल रहा है वो चार हजार आठ सौ नौ रुपए का चल रहा है। तो सरसों हम देख रहे हैं फिलहाल की जीरो दशमलव सात तीन परसेंट की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं आज जो ओपनिंग हुई थी वो चार हजार सात सौ नब्बे रुपए हुई थी, मतलब चार हजार सात सौ नब्बे रुपए पे सरसों ने आज ओपनिंग की थी और चार हजार आठ सौ नौ रुपए पे अभी हमें भाव देखने को मिल रहा है। तो सरसों हम देख रहे हैं सरसों हमें लगातार बढ़त का रुझान हमें देखने को मिल रहा है। एक बार रिफाइंड सोया oil की बात करें तो रिफाइंड सोया oil की ने फिलहाल अभी फिलहाल सुबह के कारोबार सत्र में बढ़त बना के रखी है, लगभग जीरो दशमलव आठ परसेंट की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। हम देखना कि अभी जो भाव चल रहा है वो आठ सौ चौदह दशमलव सात रुपए पे भाव भी चल रहा है। वहीं जो आज सुबह के कारोबार सत्र में फिलहाल जो रिफाइंड सोया ने उच्चतम स्तर छुआ है वो आठ सौ सोलह दशमलव छह रुपए का और आठ सौ ग्यारह दशमलव छह रुपए का न्यूनतम स्तर छुआ है। वहीं कल जो शुक्रवार को क्लोजिंग हुई थी वो आठ सौ आठ दशमलव तीन रुपए पे क्लोजिंग हुई थी और आज जो ओपनिंग हुई है वो आठ सौ ग्यारह दशमलव छह रुपए पे आज ओपनिंग हुई है। तो रिफाइंड सोया oil हम देखना फिलहाल जीरो दशमलव सात नौ परसेंट की बढ़त के साथ में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। एक बार बात करते हैं सोयाबीन की, तो सोयाबीन में भी हमें आज फिलहाल बढ़त का रुझान देखने को मिल रहा है। सोयाबीन हमें जीरो दशमलव दो सात परसेंट की बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। आज सुबह के कारोबार सत्र में हम देखेंगे फिलहाल अभी जो भाव चल रहा है सोयाबीन का वो सैंतीस सौ छप्पन रुपए का भाव चल रहा है और आज सुबह के कारोबार सत्र में फिलहाल सोयाबीन ने जो उच्चतम स्तर छुआ है वो सैंतीस सौ चौसठ रुपए का और सैंतीस सौ छियालीस रुपए का न्यूनतम स्तर छुआ है। वहीं आज सुबह जो ओपनिंग हुई थी सोयाबीन की वो सैंतीस सौ साठ रुपए पे ओपनिंग हुई थी। सो सोयाबीन का हम देख रहे हैं सैंतीस सौ साठ रुपए पे आज ओपनिंग हुई थी और सैंतीस सौ छप्पन रुपए पे अभी फिलहाल भाव चल रहा है। वहीं जो क्लोजिंग की थी शुक्रवार को सोयाबीन ने वो सैंतीस सौ छियालीस रुपए पे की थी, मतलब सैंतीस सौ छियालीस रुपए पे शुक्रवार को क्लोजिंग हुई थी और सैंतीस सौ छप्पन रुपए पे अभी भाव चल रहा है, मतलब दस रुपए की हमें बढ़त देखने को मिल रही है सोयाबीन में। एक बार हम haldi की बात करें तो, तो haldi हम देख रहे हैं, haldi में फिलहाल हमें बढ़त देखने को मिल रही है। haldi हम देख रहे हैं कि फिलहाल अभी जो भाव चल रहा है वो पचपन सौ अठहत्तर रुपए का चल रहा है और जो उच्चतम स्तर छुआ है वो पचपन सौ अठहत्तर का ही छुआ है। न्यूनतम स्तर जो लो लगाया है वो पचपन सौ बीस रुपए का लगाया है और आज जो ओपनिंग हुई है वो पचपन सौ बत्तीस रुपए पे हुई थे हुई है और जो शुक्रवार को क्लोजिंग हुई थी वो पचपन सौ अठहत्तर रुपए पे हुई थी। पचपन सौ अठहत्तर रुपए पे फिलहाल क्लोजिंग हुई थी और हम देख रहे हैं कि पचपन सौ बत्तीस रुपए पे आज ओपनिंग हुई है। तो ये तो बात रही कि हल्दी में जो जुलाई का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें थोड़ा ये रुझान हमें देखने मिला, लेकिन अगर जो अगस्त, जो 20 अगस्त का जो कॉन्ट्रैक्ट है अगर हम उसकी बात करें तो उसमें हमें जीरो दशमलव तीन छह परसेंट की बढ़त देखने को मिल रही है। जहां उस जो 20 अगस्त का कॉन्ट्रैक्ट है उसमें फिलहाल छप्पन सौ छत्तीस रुपए का अभी भाव चल रहा है और छप्पन सौ छत्तीस रुपए का उच्चतम स्तर और पचपन सौ छप्पन रुपए का न्यूनतम स्तर छुआ है। वहीं आज जो ओपनिंग हुई थी वो छप्पन सौ रुपए पे हुई थी और जो शुक्रवार को क्लोजिंग हुई थी वो छप्पन सौ सोलह रुपए पे क्लोजिंग हुई थी। तो ये तो हम फिलहाल देखें कि आज हमें आज के कारोबार सत्र में एग्री कमोडिटीज में क्या कुछ रुझान देखने को मिल रहा है। अगर हम एक जो नया इंडेक्स आया हमारे पास हमें वो एग्रीडेक्स, जिसमें 10 कमोडिटी की बास्केट है, अगर हम उसकी बात करें तो उसमें फिलहाल हमें ओवरऑल बढ़त ही देखने को मिल रही है। उसमें हमें जीरो दशमलव एक नौ या बोले तो लगभग जीरो दशमलव दो परसेंट की बढ़त देखने को मिल रही है। उसका जो अभी भाव चल रहा है वो फिलहाल एक हजार इकतालीस दशमलव दो पांच का चल रहा है और जो क्लोजिंग हुई थी शुक्रवार को एक हजार चालीस, सॉरी, एक हजार उनतालीस दशमलव दो पांच पे हुई थी और आज जो ओपनिंग हुई वो एक हजार उनतालीस पे हुई है। मतलब ओवरऑल अगर हम देखें कि एग्रीडेक्स में फिलहाल हमें बढ़त देखने को मिल रही है और सब कमोडिटीज की अगर हम बात करें तो हमें मिला जुला ट्रेंड आज हमें देखने को मिल रहा है, जहां कास्टर सीड में हमें बढ़त और चना में हमें बढ़त देखने को मिल रही है। वहीं धनिया और binola खल में हमें आज फिलहाल गिरावट का रुझान देखने को मिल रहा है। वहीं पे ग्वार सीड और ग्वार ग्वारगम दोनों ने आज बढ़त बना के रखी है, बढ़त के साथ कारोबार कर रहे हैं। वहीं पे जीरा ने आज फिलहाल गिरावट बना के रखी है, गिरावट के साथ में कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। वहीं पे अगर हम देखेंगे पूरा oil पैक की बात करेंगे, देखेंगे तो खाद्य oil में हम देखें सरसों ने फिलहाल बढ़त बना के रखी है, रिफाइंड सोया oil ने भी बना बढ़त बना के रखी है, सोयाबीन में भी हमें बढ़त देखने को मिल रही है। वहीं पे हल्दी भी आज हमें बढ़त के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। धन्यवाद।